नमस्कार मैं हूँ आपके साथ नम्रिता शर्मा और हैश्टेग क्या दिशा सालियान ने एकता कपूर की कोई पार्टी अटेंड की थी इस तरह का एक हैश्टेग चलाय जा रहा है और लोग सवाल पूछ रही है इतना ही नहीं एकता कपूर को इस पूरे मामले में घसीटा जा रहा है राजन शर्मा नाम की एक यूजर है जिन्होंने लिखा है और फिर दो फोटोज उन्होंने शेर की हैं जिसमें एक तरफ एकता दिख रही है और दूसरी तरफ दिशा सालियान दिख रही है एकता को उन्होंने डाइन बताया है और दिशा सालियान को प्योर सोल बताया है फ्रियंका नाम की एक यूजर ने लिखा है फिर इस यूजर ने ये भी सवाल उठाया है कि रोहन राय कहा है रोहन राय आप जानते ही होंगे दिशा सालियान के मंगेतर के तौर पर इनका नाम सामने आया था लेकिन पूरी जाँच से ये रोहन राय नाम का शक्स दूर रहा इनको नहीं मीडिया में आते हुई देखा गया और नहीं इनके बयान के तौर पर क्या कुछ सामने आया तो इस तरह से लोग लिख रही है और सवाल उठा रही है कि दिशा सालियन की मौत को एक साल हो चुका है लेकिन इस में अब तक कोई खुलासा क्यों नहीं हुआ है आपको याद होगा दिशा सालियन की मौत के तार सुशान सिंग राजपूत की मौत से भी जोड़े गए थे कई तरह के सवाल उठे थे दिशा को लेकर भी कई तरह के सवाल उठे थे ये तक कहा जाने लगा था कि पार्टी में उस रात उनके साथ कुछ गलत हुआ था जिसके बाद दिशा के पेरेंट्स ने आ गया कर बाकायद एक लिखित शिकायद दी थी और कहा था कि जो कुछ भी हुआ वो उसे एक हाथसा ही मानते हैं और इसमें किसी का हाथ नहीं मानते हैं फिर ये भी खबरें आई कि दिशा सालियान के पेरेंट्स पर दबाव बनाय जा रहा है लेकिन कुल मिलाकर सौबात की एक बात कि दिशा सालियान का केस नहीं सुलजा है और दूसरी तरफ सुशान सिंग राजपूत ने भी आतमत्या की या उनको मारा गया इसको लेकर फिलाल जान चल रही है आप बताईए इस पूरी खबर पर आप क्या कहते हैं